Hello students, very good morning तो पंजाब के students के लिए बहुत अच्छी news है पंजाब पतवारी की जो official notification है उसके लिए जो है पंजाब सरकार ने एक notice जारी कर दिया है जिसके बारे में आज मैं आपके साथ discuss करने वाला हूँ तो पंजाब सरकार ने PSSSB को ये कल की date पे ही ये notice जारी किया है कि आप जो है ये जो 1090 पोस्ट है पंजाब पतवारी की इसकी जो recruitment है इसको आप start कीजिए जैसे 2014 में हुई थी recruitment सेम प्रसेस को आप जो है repeat करके जो है ये आप जो है जैसे आपने 2014 में recruitment की थी सेम प्रसेस के accordingly आप जो है ये recruitment कीजिए तो इसमें जो है इनोंने PSSSB को ये भी कहा कि कितनी कितनी पोस्ट जो है वो fill करनी है आप इसके लिए आपने जो है recruitment प्रसेस start करना है तो जनल में 406 पोस्ट है जनल की EWS में 117 है SC केटगरी में BMS की 117 है RO की SC केटगरी में 91 है BC केटगरी में 114 है X-Service Man में General में 93 है BMS में 27 है RO में 26 है और BC में 21 है और Orthopedic Handicap की 29 पोस्ट है उसके बाद आपका ये रह गया Sportsman में General में 20 BMS में 10 RO में 6 BC केटगरी में कोई पोस्ट नहीं है Sportsman में और Freedom Fighter है उसकी 13 पोस्ट है Total 1090 पोस्ट है तो ये सरकार में PSSSB Board को कहा है कि आप ये process जल्दी ही स्टार्ट कीजिए इसके recruitment जल्दी ही स्टार्ट कीजिए तो मेरे accordingly जो हमें अब expectation है कि अगले 15-20 दिन में जो ये recruitment जो है इसकी जो official notification है वो आ जाएगी जल्दी 2014 के accordingly होगी graduate होगा 10th में पंजाब भी होगी 120R का computer certificate रहेगा लेकिन अभी ये expectation है जल्दी पंजाब के सारे paper में यही रहता है तो आप जल्दी से जो लोग काफी 2-3 महिने से त्यारी कर रहे है अब अपनी त्यारी को speed up कीजिए ये आपके लिए एक कहली जी होली gift दे रिया सरकार ने और अगर आपने अभी तक bride academy को join नहीं किया है अगर आप ये wait कर रहे थे कि coaching जब advertisement आएगी तो हम जो है coaching join करेंगे तो हमारे यहाँ 2 months का जो एक course है हम start करने वाले हैं जल्दी ही means अभी कल पर सो ही start होने वाला है जिसमें 5-6 hours की class लगेगी जो है आपको morning, evening, afternoon सारे batches मिल जाएंगे जिसकी 12,000 fee है और अगर आप bride academy के student हैं तो सिर्फ 1,000 rupees fee है और अगर आप coaching नहीं कर सकते किसी कारण तो आप हमारे correspondence notes भी ले सकते हैं जिसमें हम सारा slaves जो है including agriculture accounts, mensuration cover करेंगे जिसकी fee है 4500 और अगर आप bride academy के student हैं और आप agriculture account और mensuration के notes लेना चाहते हैं तो आपको 500 में मिल जाएंगे तो my dear students आप जो है अच्छे से आप इसकी त्यारी करो अगले 2-3 मिने में ये paper होने वाला means आप expect कर सकते हैं अगर March end तक भी advertisement आती है तो मई या June के मन्त में ये paper हो जाएगा तो आपके अद 2 मिने का time है आप इस मोके को आप जाने ना दो और कोई भी आपके पास doubt है इस advertisement को लेके या paper को लेके आप comment section में हमें पूछ सकते हैं so thank you very much all the best God bless you all